नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेटा आज की 21 जनवरी 2022 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं Explained page. Explained page पे दो आर्टिकल्स हैं, दोनों को हम देखेंगे। पहला तो IAS ऑफिसर की जो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो पोस्टिंग होती है डेपुटेशन में, उसको लेकर के अभी क्या नए नियम लाने की कोशिशें की जा रही है, जानेंगे। दूसरा हम जानेंगे यहाँ पर कि जो flight safety को लेकर के 5G रोल आउट होने के बाद में जो कंसर्न्स रेज हुए हैं यूएसए में, वो क्या है। वैसे तो हमने इस मुद्दे को कल पूरा न्यूज़ वाले पोर्शन में Discuss कर लिया था शाम वाले वीडियो में। हाँ, एक रिवीजन मान के चलो, वो रिवाइज हो जाएगा। फिर इसके आगे एक न्यूज़ और है, वो ये कि देखो अभी Brent, that means crude oil के प्राइसेस पिछले सात सालों में हाईएस्ट लेवल पर है, ठीक है। तो इसके पीछे क्या मार्केट का सिचुएशन रहेगा ये तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि कारण क्या है कि क्यों इतना क्रूड ऑयल महंगा हो रहा है, जानेंगे। तो ये तीन आर्टिकल्स हैं, देखते हैं तीनों को। फर्स्ट आर्टिकल है IAS ऑफिसर्स को जो सेंट्रल गवर्नमेंट की ड्यूटी पे आना होता है उससे संबंधित। तो देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भी प्रपोज किया गया है कि जो IAS कैडर रूल है उनमें अमेंडमेंट किए जाएंगे। इससे क्या होगा, जो IAS ऑफिसर्स जिनको सेंट्रल डेपुटेशन पे आना होता है उनके लिए कुछ नॉर्म्स नए ऐड किए जाएंगे। होता क्या है कि ऑल इंडिया सर्विसेज जो होती हैं, जिसमें हम IAS, आईपीएस और आईएफएस, इन तीनों सर्विसेज के बारे में पढ़ते भी हैं, जानते भी हैं। तो इसमें रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस होता है उसमें शुरुआत में जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का काम है वो तो देखो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है UPSC, वो कंडक्ट करवाती है। फिर उसके बाद में जो ट्रेनिंग देनी है और फिर बाद में कैडर अलोकेशन का है, वो सारा काम कौन करता है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में department of personnel and training है वो करता है। अब आप देखो कि जब एक बार ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है और जब कैडर एक बार अलोकेट कर दिया जाता है ना, चूज़ कर लिया जाता है, जो भी नए ऑफिसर्स बनते हैं, तो उस कैडर के अकॉर्डिंग उनको स्टेट भी अलोकेट कर दिया जाता है। अब वो स्टेट गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं, बेशक उनका सारा जो प्रोसेस है अपॉइंटमेंट का वो काम सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है, पर वो काम स्टेट गवर्नमेंट के लिए करते हैं। पर होता क्या है कि जब एक स्टेट में कई IAS, आईपीएस और आईएफएस ऑफिसर्स काम करते हैं ना, तो उनको कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में भी काम करने के लिए जाना होता है, जिसको हम बोल रहे हैं सेंट्रल डेपुटेशन। ठीक है कि वो डेपुटेशन के लिए जाते हैं कुछ काम करने के लिए। इससे क्या होता है, उनको सेंट्रल गवर्नमेंट को एक तरीके से असिस्टेंट असिस्टेंस भी मिल जाती है और साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट के जो काम होते हैं वो भी काम भी करने में हेल्प मिल जाती है, और एक तरीके की वो ट्रेनिंग भी होती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट में कैसा कल्चर है काम करने का। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब बेसिकली अभी पॉइंट ये है कि ये जो डेपुटेशन का जो सिस्टम है इसके लिए क्या कानून है। देखो अभी जो कानून है वो है the IAS cadre rule of 1954।
उसमें रूल नंबर 6 क्लॉज 1 जो कि इंसर्ट किया गया था 1969 में, इसके तहत इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के जो ऑफिशियल्स हैं उनको सेंट्रल गवर्नमेंट की डेपुटेशन पे जाना होता है। ठीक है, तो जो कैडर ऑफिसर हैं वो देखो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की कंकरेंस के बेसिस पे कि हाँ दोनों राजी हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑफिशियल्स की रिक्वायरमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट बोलेगी कि हाँ ठीक है आप जाइए वहाँ पर अपनी डेपुटेशन की जो सर्विस है, जो टाइम आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को डेडिकेट करना है वहाँ पर जाके अपनी सर्विसेज देनी है, दीजिए। तो ये प्रोविजन किया हुआ है जो ये रूल नंबर 6 क्लॉज 1 है उसके तहत। अब वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई एंटिटी, कोई कंपनी भी हो सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई डिपार्टमेंट भी हो सकता है जहां पर जाकर उनको काम करना हो। ठीक है, इस केस में इस तरीके के प्रोविजन किए हुए हैं इस नॉर्म के अंडर में। इसमें देखो सेंट्रल गवर्नमेंट की ज़्यादा कहीं बात ऊपर रहती है। कहने का मतलब ये हो गया कि मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से कह दिया कि हमें डेपुटेशन पे इतने ऑफिशियल्स की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट्स को लिस्ट भेज दी जाती है। तो उस केस में मान लो स्टेट गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट मना कर दे कि भाई हम तो नहीं भेजेंगे, तो उस केस में फिर अपर हैंड किसका हो जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो यहाँ पर मुद्दा क्या आ गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट तो चाहे तो ऑल इंडिया सर्विसेज के जो भी ऑफिशियल्स हैं उनको डेपुटेशन पे लेके आ सकती है, तो ऐसे में स्टेट गवर्नमेंट्स के जो राइट्स हैं उनका वायलेशन हो गया। तो अब अभी अगर 1 जनवरी 2021 तक का अगर हम डेटा देखें तो लगभग 5200 के लगभग IAS ऑफिसर हैं हमारे पूरे देश में, और उनमें से 458 जो वो ऑफिसर्स हैं ना IAS ऑफिसर, वो सेंट्रल डेपुटेशन में, मतलब अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में काम कर रहे हैं। तो इसमें देखो ये प्रोविज़न कुछ ऐसा है जिसके चलते स्टेट और सेंटर के बीच में टेंशन्स चलती रहती है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कई बार ऐसा होता है, जैसे अभी रिसेंटली देखा जाए तो वेस्ट बंगाल का मुद्दा देखें तो वेस्ट बंगाल के बंगाल के जो चीफ सेक्रेटरी थे, chief secretary to chief minister, ठीक है, तो उनका अपॉइंटमेंट को लेकर उनकी जो रिटायरमेंट का टाइम था उस टाइम पर एक कंट्रोवर्सी निकल के आई थी, वो आगे हम देख लेंगे, फिर से हम एक बार सीक्वेंस में देख लेते हैं, वो ठीक रहेगा। अब बात यह है कि अभी जो अमेंडमेंट किया गया है वो क्या है। देखो होता क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को जब डेपुटेशन पे IAS ऑफिसर्स की रिक्वायरमेंट होती है ना, तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से स्टेट गवर्नमेंट्स को रिक्वेस्ट भेजती है कि भाई हमें इतने इतने IAS ऑफिसर्स की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। अब होता क्या है कि वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट कई बार मना कर देती है, तो वहाँ पर ज़रूरत तो है मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करने के लिए IAS ऑफिसर्स की सौ सौ IAS ऑफिसर्स की, और स्टेट गवर्नमेंट्स ने जिनसे पूछा गया, जिन स्टेट गवर्नमेंट से, उन्होंने मिला करके जितना अप्रूवल दिया और वो एडिशन होकर के अभी सेट हो रहा है केवल मान लो 85, तो अभी 15 IAS ऑफिसर की शॉर्टेज पड़ी कि नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में। तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑब्लिगेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट पे, जो काम करने हैं उनको करने के लिए जो मशीनरी रिक्वायर्ड है, जो ब्यूरोक्रेसी की रिक्वायरमेंट है, वहाँ पर तो 100 की बजाय 85 पर्सनल ही अवेलेबल है। तो 15 की शॉर्टेज की वजह से सेंट्रल गवर्नमेंट को बहुत प्रॉब्लम होती है। तो इस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट का आर्ग्यूमेंट ये है कि हमारे पास में पर्सनल्स की कमी की वजह से हम काम ढंग से नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में हमें डेपुटेशन के लिए जो भी IAS, आईपीएस और आईएफएस ऑफिसर्स हैं उनको हम जब कॉल करें तो उसमें हम उस पर्टिकुलर स्टेट, जैसे मान लो कोई एक्स वाई जेड स्टेट, जैसे वेस्ट बंगाल है, राजस्थान है, हरियाणा है, तो इन स्टेट्स में ये देखा जाएगा कि कितने IAS ऑफिसर वहां पर अभी डिप्लॉयड हैं, नंबर वन, और उसमें से कितने IAS ऑफिसर्स की रिक्वायरमेंट है। एक परसेंटेज फिक्स कर दिया जाएगा कि भाई इतनी जो परसेंटेज है टोटल IAS ऑफिसर जो डिप्लॉयड हैं उस पर्टिकुलर स्टेट में, उसका इतना परसेंट जो है वो सेंट्रल डेपुटेशन पे स्टेट गवर्नमेंट को भेजना होगा। तो इस तरीके के प्रोविजन एक तरीके से ऑब्लिगेटरी करने की कोशिशें की जा रही है। तो दिसंबर 20 की बात है, तब department of personnel and training ने अपनी तरफ से स्टेट गवर्नमेंट्स को लिखा कि भाई अब से जो स्टेट गवर्नमेंट में या तो स्टेट कैडर होता है, स्टेट कैडर का मतलब पर्टिकुलर एक स्टेट में IAS आईपीएस ऑफिसर का डिप्लॉयमेंट या उनका अपॉइंटमेंट हो जाता है वहाँ पे, और जॉइंट कैडर का मतलब एक या एक, दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स के लिए IAS ऑफिसर्स जो हैं वो अलोकेट किए जाते हैं, फिर उनका अपॉइंटमेंट है वो टाइम टाइम पे चेंज होता रहता है उन स्टेट्स में जो भी वहाँ पर एनलिस्टेड होते हैं चॉइस के बेसिस पे। तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट की जो डेपुटेशन की रिक्वायरमेंट है, सेंट्रल डेपुटेशन, तो इसके लिए सेंट्रल डेपुटेशन रिजर्व की बात की गई है। रिजर्व का मतलब कि कुछ नंबर ऑफ परसेंटेज, मतलब कुछ percentage of total number of IAS officer which are being deployed in that particular state, जो कि फिर बाद में वो ऑफिसर्स वह सेंट्रल डेपुटेशन के लिए अवेलेबल होंगे। इससे क्या होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो सकेगी नंबर ऑफ IAS ऑफिसर्स की अगर बात की जाए तो। तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से स्टेट गवर्नमेंट को बोलेगी, ठीक है ना, यही चीज़ बताई जा रही है। तो सेंट्रल डेपुटेशन रिजर्व, इसके लिए प्रोविजन रेफर किया जाएगा clause rule 4 clause 1, same वही एक्ट है, वही रूल है 1954 वाले रूल जो है, ठीक है। अब सवाल यह है कि जो स्ट्रेंथ है स्टेट के अंडर में IAS ऑफिसर की, उसके हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से लिस्ट बताएगी या फिर नंबर्स बता देगी भाई इतने IAS ऑफिसर आपके स्टेट से हमारे मतलब सेंट्रल डेपुटेशन पे आएंगे, ठीक है ना। अब इसमें मुद्दा क्या आ रहा है वो आपको समझ में आई गया कि कहीं ना कहीं स्टेट्स की तरफ से ऑब्जेक्शन है, उसमें मेनली तो वेस्ट बंगाल की तरफ से बोला सेंट्रल गवर्नमेंट तो अपनी मनमानी करने लग जाती है, अपने मन में आए तब IAS ऑफिसर्स को हमारे यहाँ से बुला लेती है। तो बोले ऐसे में कहीं ना कहीं सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चलता है सेंट्रल डेपुटेशन को लेकर के। वेस्ट बंगाल की तरफ से जो बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी, उन्होंने ये कहा है कि ये तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के अगेंस्ट में है, आप तो ये तो टांग लेग पुलिंग का काम कर रहे हो, इससे स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन पे असर पड़ता है कि आप एक बार देखो कि जो IAS ऑफिसर स्टेट को सर्व कर रहे हैं अगर उनको अचानक से सेंट्रल डेपुटेशन पे पहुंचा दो तो बोलो उनके द्वारा जो पॉलिसी बनाई गई है उनके इंप्लीमेंटेशन में इशू आता है, एक अनसर्टेनिटी का माहौल बन जाता है। तो बोले ये चीज़ थोड़ी ना कहीं ना कहीं प्रॉब्लम कर देती है। तो ममता बनर्जी ने तो देखो अपने ऑब्जेक्शंस उनको भेज दिए थे, ये 21 तारीख की लास्ट डेट थी आज तक जहाँ तक।
इसमें बताया है। अभी तक अगर देखें तो ऑफिसर्स को सेंट्रल डेपुटेशन पे कैसे भेजा जाता है आज की तारीख में, अगर वो देखें, और दूसरा इस अमेंडमेंट का क्या असर पड़े वो जाने, तो वो देखते हैं। देखो कि ऑल इंडिया सर्विसेज की बात करें तो IAS, आईपीएस, आईएफएस जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज होती हैं वो देखो उनकी विल पर होता है कि जो रिक्वेस्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, रिक्वेस्ट तो क्या मतलब एक तरीके से आ, एक ऑफर दिया जाता है कि हाँ जी जो भी इंडिविजुअल्स सेंट्रल डेपुटेशन पे आना चाहते हैं वो अपनी will show करें, इच्छा शो करें कि हाँ हम सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में काम करना चाहते हैं। और फिर रूल सिक्स क्लॉज वन है ही, जिसके तहत फिर बाद में वो स्टेट के अंडर में काम करने वाले IAS, आईपीएस और आईएफएस ऑफिसर्स को डिप्लॉय कर दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में। ठीक है, इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट और अच्छा ये चीज़ और दी हुई है कि अगर वहाँ पर जब तक कोई IAS ऑफिसर इस चीज़ के लिए हाँ नहीं करेगा, मतलब उनकी कंसेंट लेना ज़रूरी होती है, बिना कंसेंट के डेपुटेशन भी नहीं होती है। ठीक है ना, एक तरीके से स्टेट गवर्नमेंट की कंकरेंस भी होगी और साथ में जो IAS ऑफिसर जिनका डिप्लॉयमेंट होगा अभी डेपुटेशन पे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में, तो उनसे भी उनसे अप्रूवल लिया जाएगा। ठीक है, इसके आगे देखें तो ये जो प्रोविज़न है कि कंकरेंस ली जाएगी IAS ऑफिसर की खुद की कंसेंट, ये ये जो रूल सिक्स क्लॉज टू है इसमें साफ साफ दिया हुआ है। यहाँ पर आप देखो कि जब तक वो IAS ऑफिसर खुद कंसेंट ना दे दे और साथ में ये कि उस IAS ऑफिसर को किस पर्टिकुलर डोमेन में एक्सपर्टाइज है ये भी देखनी पड़ेगी। ठीक है, तो जनवरी 2021 की बात है, वेस्ट बंगाल में आपको पता है कि वहाँ पर ऑलरेडी एक डिस्प्यूट चल रहा था, क्योंकि आप यहाँ पर एक फ़ोटो देख सकते हो, एक बार ध्यान दीजिए। अलप्पन बंदोपाध्याय ये चीफ सेक्रेटरी थे उस टाइम पर ममता बनर्जी की सरकार के, तो इनका इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा रहा है। मतलब सीधी सी बात है, चीफ सेक्रेटरी हैं तो ट्यूनिंग अच्छी थी। अब ट्यूनिंग अच्छी में ये था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनको डेपुटेशन पे बुलाने के लिए लास्ट टाइम जब इनका रिटायरमेंट का एक दिन बचाना तब इनको बोला कि आप डेपुटेशन पे आओ, तो एक तरीके से इसको पनिशमेंट के तरीके से कंसिडर किया गया था। तो उस टाइम पर आप देखो कि रूल सिक्स क्लॉज वन जिसके अंडर में सेंट्रल डेपुटेशन के प्रोविजन किए गए हैं, इसके लिए वेस्ट बंगाल के एक लॉयर जिनका नाम है अबू सोहेल, उन्होंने पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में कि इस पर्टिकुलर रूल को स्ट्रक डाउन करो, खत्म कर दो। पर सुप्रीम कोर्ट ने इस पिटिशन को ज़्यादा तवज्जो दिया नहीं और ये लॉ अभी तक भी, रूल अभी भी कंटिन्यू कर रहा है। अब देखो बात यह है कि इस तरीके की टसल कब कब हुई, कैसे हुई, तो इसका तो एक तो सिंपल सा है वेस्ट बंगाल वाला, ठीक है ना। ये IAS ऑफिसर रहे अलप्पन बंदोपाध्याय जो कि चीफ सेक्रेटरी थे वेस्ट बंगाल के, ठीक है, और नाइन नाइनटीन एटी सेवन बैच के ये IAS ऑफिसर हैं, ठीक है। तो इनका तीन महीने का एक्सटेंशन देने की बात हुई थी चीफ सेक्रेटरी के तौर पे। जब इनका रिटायरमेंट हुआ था ना, तो उस टाइम पे एक्सटेंशन देने की बात की गई थी कि तीन महीने का एक्सटेंशन इनको दिया जाता है, जिससे कि जो भी प्रोग्राम है वेस्ट बंगाल में वो प्रॉपरली इंप्लीमेंट किए जा सके। पर होता क्या है, अच्छा, और ये एक्सटेंशन देने की जो बात थी वो भी क्या है, रिटायरमेंट के आसपास में। तो इस केस में फिर इनको डेपुटेशन के लिए बुलाया गया, पर इन्होंने फिर बाद में जाने से मना कर दिया और फिर बाद में रिटायर हो गए ये। एक तो ये कॉन्ट्राडिक्शन आया था। इसके अलावा कोलकाता में एक आईपीएस ऑफिसर को लेकर के भी मुद्दा हाईलाइट हुआ था जब इलेक्शंस की बात चल रही थी दिसंबर 2020 में, और बीजेपी के प्रेसिडेंट जेपी नड्डा की मोटर वो जो कार था, पूरा जत्था था, उस पर अटैक हुआ था। तो उस टाइम पर यह था कि वहाँ पर जो आईपीएस ऑफिसर डिप्लॉयड थे उनका उनको पता था, उसके बावजूद भी उस अटैक को रोकने की कोशिश नहीं की गई। तो इस केस में उन उन आईपीएस ऑफिसर को डेपुटेशन पे बुलाने की कोशिश की गई, पर उन्होंने फिर बाद में मना कर दिया। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी ज़्यादा उन पर दबाव नहीं बनाया। तो कई बार तो क्या पॉलिटिक्स के हत्थे चढ़ जाते हैं, कई बार तो क्या ज़्यादातर ही पॉलिटिक्स के हत्थे चढ़ जाती है ब्यूरोक्रेसी, यहाँ से ये चीज़ क्लियर होती है। फिर आगे आ जाओ, एक और एग्जाम्पल, जब 2001 में जयललिता की सरकार बनती है तमिलनाडु में, और ऑपोजिशन पार्टी के जो लीडर थे उनका नाम एम करुणानिधि। अब ये ए I D M K की लीडर थी जयललिता और एम करुणानिधि आपको पता ही है, एम करुणानिधि के बेटे ही स्टालिन तो अभी चीफ मिनिस्टर हैं वहाँ के तमिलनाडु के, जो कि डीएमके पार्टी है। तो ऐसे में क्या होता है कि जयललिता जैसे ही चीफ मिनिस्टर बनती है तो इन्होंने सीबीसीआईडी इन्वेस्टिगेशन के तहत एम करुणानिधि के घर पे छापा मरवा दिया। और छापे में उस टाइम पर मिनिस्टर हुआ करते थे, 2001 की बात है, एनडीए की गवर्नमेंट थी, अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी, कोalition सरकार थी, और डीएमके ने सपोर्ट दे रखा था अटल जी को। तो उस टाइम पर टी आर बालू वो वहाँ पर मिनिस्टर हुआ करते थे, यूनियन मिनिस्टर थे, और टी आर बालू को भी अरेस्ट करने के वहाँ पे ऑर्डर्स निकाल दिए। तब जाकर के आईपीएस ऑफिसर को फिर बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बोला गया कि आप सेंट्रल डेपुटेशन पे आ जाओ। फिर जयललिता ने रिफ्यूज़ कर दिया, मना कर दिया कि हम इस इन आईपीएस ऑफिसर्स को नहीं भेजेंगे डेपुटेशन पे, क्योंकि इनको क्यों बुलाया गया था, क्योंकि सीबीआई की ये जो सीआईडी की रेड पड़ी थी ना, इसमें इन आईपीएस ऑफिसर्स का इन्वॉल्वमेंट था, ठीक है। और उसके बाद में चीफ मिनिस्टर ने ये बोला कि हम जो है आसपास के दूसरे जो स्टेट्स थे उनसे भी बोला, स्टेट गवर्नमेंट से बाकियों से भी बोला कि हमें स्टेट्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करना चाहिए, कि इस तरीके से आप अगर किसी के भी अगेंस्ट में एक्शन ले रहे हो करप्शन के अगेंस्ट, और उस केस में अगर उनको डेपुटेशन पे बुला लिया जाएगा ऑफिसर्स को, तो फिर काम कैसे होगा। सेम चीज़ आप देख सकते हो, अर्चना रामसुंदरम, ये तमिलनाडु की आईपीएस ऑफिसर हैं, ठीक है। इनको भी सीबीआई की डेपुटेशन पे 2014 में बुलाया गया था, तो स्टेट गवर्नमेंट ने उस टाइम पे मना कर दिया 2014 में कि हम इनको नहीं भेजेंगे। फिर आप देखो कि इन्होंने अल्टीमेटली सीबीआई को ज्वाइन कर लिया, तो स्टेट गवर्नमेंट ने फिर इनको डिसमिस कर दिया था, सस्पेंड कर दिया था। इनके साथ उल्टा केस था कि सीबीआई में इनको ज्वाइन करने के लिए बुलाया और ये ज्वाइन करने के लिए पहुंच गई, और फिर उसके बाद में स्टेट गवर्नमेंट ने इनको सस्पेंड कर दिया। आज अगर देखें तो अर्चना रामसुंदरम जो है वो लोकपाल की मेंबर है।
ठीक है ना। तो ये पूरा मुद्दा था जिसको हमें अच्छे से समझना था। डेपुटेशन, सेंट्रल डेपुटेशन क्या है और जो नियम है वो चेंज क्या किया गया है कि स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है कि रिक्वेस्ट आने के बावजूद भी मना कर देती है कि हम नहीं भेजेंगे आईपीएस IAS ऑफिसर को या आईपीएस, अ, IAS ऑफिसर्स को। तो इस केस में अब क्या चेंजेस कर दिए कि जिस स्टेट में पर्टिकुलर, जिस स्टेट में रिक्वेस्ट भेजी जा रही है उस स्टेट में ये देखा जाएगा कितने IAS ऑफिसर डिप्लॉयड हैं और उसके कितने परसेंट मेंबर्स को उस IAS ऑफिसर्स की जो पूरी उस स्टेट की जो डिप्लॉयमेंट है उसमें से कितनों को सेंट्रल डेपुटेशन पे कम से कम उतनों को तो भेजना पड़ेगा। तो मतलब लिमिट फिक्स की जा रही है, रिजर्व किया जा रहा है सीट्स का कि सेंट्रल गवर्नमेंट के डेपुटेशन के अंडर में कितने लोगों को भेजा जाएगा। तो ये अब काउंटिंग भी फिक्स कर दी जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। ये है मेन अमेंडमेंट। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है, देखो जो कंसर्न्स चल रहे हैं 5G roll out के बाद में यूएसए में, जिसके चलते एयर इंडिया ने भी अपनी 8 फ्लाइट्स को कैंसिल करने का स्टेटमेंट दिया था। फिर उसके बाद उसके अलावा भी अमेरिका से जो ऑपरेट होने वाली अमेरिकन एयरलाइंस और डेल्टा एयरलाइंस करके जो, अ, और एयरलाइंस है जो कि इंडिया और अमेरिका के बीच में सीधी फ़्लाइट्स अवेल कराती हैं, तो उन्होंने भी सस्पेंड की थी अपनी फ़्लाइट्स को। तो इस केस सस्पेंड करने के ऑर्डर्स दिए थे। तो ऐसे में जो कंसर्न्स थे वो कुछ ऐसे थे कि वहाँ पर जो अमेरिका में 5G technology अभी स्टार्ट हुई है ना कम्युनिकेशन में, तो उसमें सी बैंड का यूज़ किया गया और सी बैंड के नियर बाई ही कम्युनिकेशन यूज़ होता है किसमें, इन एरोप्लेन्स में, और पर्टिकुलरली इनमें इंस्ट्रूमेंट काम आता है that is radar altimeter, जिससे ये पता पड़ता है कि प्लेन की हाइट क्या है, कहाँ पर आसपास में माउंटेन्स हैं, सी लेवल से क्या हाइट है, ये सारा आइडिया मिलता है। तो यहाँ पर एक तरफ तो मोबाइल कम्युनिकेशन के लिए जो फ्रीक्वेंसी बैंड यूज़ हो रहा है वो, और दूसरी तरफ यहाँ पर ये जो ऑपरेट किया जाता है सिविल एविएशन को, यहाँ पर इन दोनों में इंटरफेरेंस का डर था। क्यों? क्योंकि इधर अगर देखो तो प्लेन्स का जो रडार अल्टीमीटर है ना, ये ऑपरेट करता है 4.2 से 4.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे, और जो अमेरिका में कम्युनिकेशन के लिए 5G technology launch की गई है इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज आ रही है 3.98 गीगाहर्ट्ज़। तो 3.98 और 4.222 गीगाहर्ट्ज़ में बहुत कम डिफरेंस है। तो ऐसे में डर ये था कि ये जो 5G technology में अगर कम्युनिकेशन कोई कर रहा है मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके, तो उसके और उस सिग्नल का और ये जो प्लेन जो सिग्नल रिसीव करता है उनमें अगर कम्युनिकेशन में कहीं पे भी गफलत हो गई ना, इंटरफेरेंस अगर आ गया, तो बोले बहुत बड़ा क्राइसिस हो सकता है, कोई एक्सीडेंट हो सकता है। इसी चीज़ को लेकर के और फिर बाद में एयर इंडिया ने भी अपनी फ़्लाइट्स को सस्पेंड किया था, यूएसए की अमेरिकन एयरलाइंस और बाद में डेल्टा एयरलाइंस, इन्होंने भी डायरेक्ट फ्लाइट जो ऑपरेट की थी उन्होंने रोकने की बात कही थी। पर अभी थोड़ा सा मैटर सॉर्ट आउट हुआ है कि चलो ठीक है, ये जो फ्रीक्वेंसी का जो ऑक्शन हुआ था अमेरिका में जनवरी 14 को हुआ था, मतलब ये मुद्दा जनवरी 14 का था, 2021 में ऑक्शन हो गया था इसका, तो इसको फिर बाद में थोड़ा सा सेटल किया गया है, ठीक है ना। तो ये है पूरा मुद्दा। तो कैटास्ट्रॉफ को अवॉइड करने के लिए कि कहीं एविएशन क्राइसिस ना आ जाए 5G technology के साथ में, कारण कि 5G technology operate करने के लिए जो फ्रीक्वेंसी लॉन्च की गई है AT&T और वेरिजोन, ये कंपनियां हैं वहाँ की यूएसए की, तो 3.7 से 3.98 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड है, जबकि ये जो अल्टीमीटर जो ऑपरेट करता है वो ऑपरेट करता है 4.2 से 4.44 गीगाहर्ट्ज़ पे, तो बोला गैप बहुत कम है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये हमने कल देख ही लिया था। अब देखो प्लेन्स में क्या होता है कि अल्टीमीटर की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, कारण कि प्लेन जब कभी भी फ्लाइट ले रहा होता है तो उस टाइम पर अल्टीमीटर ये पता करता है कि हाइट कितनी है, डिस्टेंस कितनी कवर कर ली, कितने आगे माउंटेन्स हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में। तो ऐसे में तीन तरीके के अल्टीमीटर्स हैं वो काम में लिए जा सकते हैं। एक तो बैरोमीटर, एक होता है लेज़र बेस्ड, एक होता है रेडियो या फिर राडार अल्टीमीटर। राडार अल्टीमीटर होता है ना, वो क्या होता है कि हाई फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट होने की वजह से इसकी साइज़ बहुत कम होती है। आपने नोटिस किया कि आपके फ़ोन में, आपका जो स्मार्टफोन आपके हाथ में है अभी, इसकी साइज़ कितनी कम है, और जबकि पुराने टाइम पे टेलीविज़न यूज़ होता था उसका जो टेली एंटीना था वो बड़ा सारा यूज़ होता था। इसका कारण क्या है? इसमें सिंपल सा रिलेशन अगर देखो तो जितनी ज़्यादा सिग्नल की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी ना, जितनी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी सिग्नल की, उतना ही कम साइज़ का एंटीना बनता चला जाएगा। तो मोबाइल फ़ोन्स गीगाहर्ट्ज़ पे ऑपरेट होते हैं, इसलिए मोबाइल फ़ोन का एंटीना बहुत छोटा होता है, और अगर इसकी फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दोगे, फ्रीक्वेंसी को घटा दोगे तो ऑटोमेटिकली एंटीना की साइज़ बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो सेम चीज़ यहाँ पर है। तो रडार अल्टीमीटर क्या होता है कि हाई फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट होने की वजह से इसकी साइज़ बहुत कम होती है और कम पावर पे ऑपरेट होता है एज कंपेयर टू बैरोमीटर और लेज़र। तो इस केस में रडार का जो ऑपरेशन है, जो रेडियो रेंजिंग, जो एक तरीके से रेडियो रेंजिंग के बारे में हम बात करते हैं कि रेडियो फ्रिक्वेंसीज का यूज़ करके हमारे पास में आइडिया लगता है कि जैसे अल्टीमीटर का यूज़ किया तो सी लेवल से कितनी ज़्यादा हाइट है, या फिर बीच में कोई माउंटेन है, कोई ऑब्स्टिकल है, तो इस चक्कर में ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट हो जाता है। तो इस केस में अगर इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो अगर 4.4 से 4.4 गीगाहर्ट्ज़ है, 4.2 से 4, और उधर 5G technology की भी फ्रीक्वेंसी मैच कर गई तो गड़बड़ हो सकती थी ना। बस यही था मेन। इंडिया में भी इस तरीके के कंसर्न्स रेज हुए थे, पर इंडिया में ये चीज़ पहले क्लियर कर दी थी, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो 5G technology auction होगी ना, उसकी रेंज है 3.3 से 3.68 गीगाहर्ट्ज़। तो ऐसे में जो अल्टीमीटर यूज़ होगा ना, रडार अल्टीमीटर जो यूज़ होता है, उसकी फ्रीक्वेंसी और हमारी जो 5G technology जो रोल आउट होगी उसके बीच में लगभग 530 मेगाहर्ट्ज़ का गैप है, ठीक है ना। तो इसलिए बोले इंटरफेरेंस की ज़्यादा टेंशन नहीं है, लोड लेने की इंडिया में ज़्यादा टेंशन की ज़रूरत है नहीं, ये चीज़ बताई जा रही है। ओके, आगे चलते हैं।
अगला आर्टिकल है देखो, ब्रेंट ऑयल सात साल की हाईएस्ट महंगाई पे चल रहा है। कारण देख लो बस, बाकी तो प्राइस के बारे में इतना बताया हुआ है, स्टॉक एक्सचेंज वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अभी क्यों महंगा हो रहा है तेल भाई, तो इसके पीछे देखो कारण आपके सामने है। सबसे पहली चीज़ तो अभी आपको पता है हौती रिबेलियंस ने अबू धाबी पे अटैक किया, जिसमें एक फ्यूल ट्रक पे अटैक किया तो तीन जनों की डेथ हुई, जिनमें दो इंडियंस थे। एक तो इसकी वजह से टेंशन, क्योंकि यहाँ से ऑयल सप्लाई इंश्योर होती है। गल्फ कंट्रीज जो हैं पर्शियन गल्फ के आसपास में लोकेटेड, वहाँ से क्रूड ऑयल बहुत निकलता है। दूसरा, यूक्रेन और रशिया का जो टेंशन चल रहा है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हो रही है। रशिया जो कि वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट ऑयल प्रोड्यूसर है, अगर वो ही किसी वॉर टाइप सिचुएशन में फंस गया तो कहाँ से इंश्योर होगी। फिर आ जाओ तीसरा कारण, इराक से टर्की के बीच में जो पाइपलाइन बिछी हुई है वहाँ पर कहीं ना कहीं ऑपरेशन में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो ये कारण है जिसकी वजह से महंगाई ज़बरदस्त बढ़ी है और ये क्रूड ऑयल महंगा हुआ है। सप्लाई साइड में प्रॉब्लम होगी, सीधी सी बात है, ठीक है ना। दूसरी तरफ अगर देखें तो ओमिक्रॉन की वेव है वो भी अभी कहीं ना कहीं अभी धीरे धीरे इनिशियल फेज में तो बिल्कुल राइज हुई थी, अब मॉडरेशन की तरफ जा रही है तो डिमांड भी बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो वैसे महंगाई बढ़ जाएगी क्योंकि सप्लाई तो यहाँ पर पहले रुकी पड़ी है। ये कुछ कारण है जिसकी वजह से महंगाई बढ़ रही है। क्रूड ऑयल की प्राइस की अगर बात करें ये राइज हो रही है। ओके, आगे चलते हैं। अब हम आ गए फ्रंट पेज पे। फ्रंट पेज पे पहली तो न्यूज़ है वो देखो, बिहार में अब जो अल्कोहल को बैन करने से संबंधित जो कानून था उसमें क्या प्रोविज़न था कि पहले अरेस्ट करने का बहुत ही स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट प्रोविज़न थे। रिजल्ट ये हुआ बिहार की जेलें हो गई फुल, जहाँ पर टोटल बिहार की जेलों की कैपेसिटी है ना मैक्सिमम सैंतालीस हज़ार होनी चाहिए ना, वहाँ पर जेलों में कितने लोग भरे हुए पड़े हैं, सत्तर हज़ार से ज़्यादा। और उनमें ज़्यादातर जो अभी रिसेंट अरेस्ट हुए हैं वो कौन है, जो अल्कोहल अब्यूज़ करते हुए मिले हैं, मतलब शराब पी करके जिन्होंने कुछ गड़बड़ की है। तो अब सरकार क्या कर रही है बिहार की, कि अरेस्ट की बजाय पेनल्टी पे स्विच करना चाह रही है, ठीक है ना। तो इस केस में विड और एक तो ये हो गया, दूसरा कि कंपाउंडेबल बना रही है इस पर्टिकुलर इंसिडेंट को कि मान लो किसी को जेल हुई है अल्कोहल अब्यूज़ की वजह से, तो वहाँ पर अगर सेटलमेंट होता है पार्टीज़ के बीच में, ठीक है, दो पार्टियों के बीच में शराब पीने की वजह से कोई दार मतलब लड़ाई वड़ाई हो चुकी है फॉर एग्जांपल, तो उस केस में वहाँ पर अगर उन दोनों के बीच में केस हो गया, केस पहुँच गया मजिस्ट्रेट के सामने, सारा हो गया, सज़ा भी हो गई, फिर बाहर दोनों पार्टीज़ के बीच में सेटलमेंट हो जाता है, तो उस सेटलमेंट को भी एक्सेप्ट किया जाएगा। That means case को विड्रॉ करने के प्रोविज़न भी किए जा रहे हैं। तो ऐसा है पूरा का पूरा मुद्दा। अब क्या क्या चेंजेस किए जा रहे हैं वो समझते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि यह बिहार में जो जो एक्ट है जिसके तहत तहत ये सज़ा दी जाती है, उस एक्ट का नाम बताता हूँ मैं आपको। हम्म ये देखिए नीचे है, Bihar prohibition and excise act of 2016। इसमें अब चेंजेस किए जा रहे हैं, तो वो चेंजेस अब देखते हैं।
इसमें सेक्शन 37 जिसमें ये था कि अगर कोई भी ड्रिंक करके और कहीं से पर भी कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट करता हुआ मिला तो उस इंडिविजुअल को 10 साल तक की सज़ा की बात की गई थी, ठीक है। पर अब 10 साल तक की सज़ा के चक्कर में यहाँ पर देखो आप क्या हो रहा है। बिहार में टोटल 59 जेल्स हैं, 47,000 उनकी कैपेसिटी है और उनमें अभी भरे हुए कितने लोग हैं, 70,000। 25,000 लोग तो ऐसे हैं जिनको कि लिकर लॉज के अंडर, ये जो अभी बिहार का एक्साइज लॉ है उसके अंडर में ही जेल में डाला गया है। तो इस केस में मजबूरी हो गई है बिहार सरकार की कि भाई अब तो अरेस्ट की बजाय पेनल्टी लगा दो, फाइन लगा दो। इवन जो व्हीकल सीज किया गया है, मान लो कि कोई शराब को इधर उधर ले जाता हुआ कोई व्हीकल सीज हुआ है, है ना, तो उस व्हीकल को भी सीज, सीज से भी फ्री कर दिया जाएगा, बस एक पेनल्टी ली जाएगी। That means penalty के बेसिस पे अब काम होगा बिहार में। इसके आगे, इसके आगे जितने भी ऑफेंसेस हैं जो कि ट्रायल कोर्ट्स के अंडर अंडर चल रहे हैं, तो उनमें भी अगर देखा जाए तो एग्जीक्यूटिव जो मजिस्ट्रेट होते हैं, हाँ डेप्यूटी कलेक्टर, कलेक्टर से नीचे नहीं होने चाहिए, जो डीएम होते हैं ना वो भी डिसाइड कर देंगे कि हाँ जी कि इस मुद्दे को डिस्पोज करो, ख़त्म करो, रफा दफा करो। तो अब ये एक प्रोविज़न कर दिया, क्योंकि कारण क्या है, वहाँ पर केस ही इतने पेंडिंग हो गए हैं, समझ ही नहीं आ रहा है कैसे हैंडल किया जाए। केसेस के नंबर देखो आप एक बार कि 4 लाख के लगभग तो अरेस्ट हुए हैं, 20,000 के लगभग पेंडिंग बेल्स पड़ी हैं, तो इतना ज़्यादा केसेस का लोड हो चुका है। तो ऐसे में बहुत ही ज़्यादा चिंता की बात है। और ये चीज़ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने भी हाईलाइट की थी कि बोले इतने सारे केसेस बढ़ गए हैं, आप लॉ को, लॉ को अमेंड करो, नहीं तो प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ती चली जाएगी और फिर ब्लेम आ जाएगा बोले जुडिशरी पे सारा का सारा। इसके आगे सेक्शन 55 है, उसको डिलीट किया जाएगा। इसमें ये कि पहले जो केस को नॉन कंपाउंडेबल बोला जाता था कि कोई सेटलमेंट नहीं होगा, अब अगर केस को विड्रॉ करने के लिए दोनों पार्टीज के बीच में जो डिस्प्यूट है, एक तो हो गई कौन सी विक्टिम पार्टी और एक हो गई अक्यूज, अक्यूज्ड पार्टी, तो दोनों के बीच में कोई सेटलमेंट होता है ना कोर्ट के बाहर भी, तो मुद्दे को सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा, मतलब केस विड्रॉ करने के प्रोविजन। इसके अलावा सेक्शन 57 ये इंसर्ट किया गया है, जिसमें ये कि रिलीज़ करना अलाउ, जैसे व्हीकल है कॉन्फिस्केट हुआ, जब्ती हुई क्योंकि उसमें शराब ले जाई जा रही थी, तो उसमें भी पेनल्टी दो और फ्री कराओ। क्योंकि आपको भी पता है ना, आप भी देखो अपने आसपास में कहीं पे कोई थाने के आसपास से निकलो, कितने व्हीकल्स डस्ट चाटते रहते हैं वहाँ पे, हाल देखो बहुत बुरे होते हैं, ठीक है। इसी तरीके से और भी जो प्रोविज़न है, जैसे कि इंटरमिटेंट और एक्सटर्मिटेंट। इंटरमिटेंट का मतलब नज़रबंदी, एक्सटर्मिटेंट का मतलब ये हो गया कि इस तरीके से किसी इंडिविजुअल को अलाउ नहीं करना किसी भी पर्टिकुलर एरिया में आने से, कि अगर उसकी एंट्री हो गई तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन पर भी कहीं ना कहीं उनके मूवमेंट को कर्व करने के लिए इंटरमिटेंट और एक्सटर्मिटेंट से संबंधित जो प्रोविज़न कर रखे थे उनको भी डिलीट कर दिया, ठीक है। तो प्रोविज़न क्या हो रहा है अल्टीमेटली कि कैसे भी करके लोड कम किया जाए, ठीक है ना।
इसके अलावा एक इंडिविजुअल, हाँ ये बात यहाँ पर एक चीज़ है कि बूट लेगिंग है ना, उसको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के तौर पे डिफाइन किया जा रहा है। बूट लेगिंग का मतलब क्या हो गया, इलीगल वे में कोई भी एक्टिविटी की जाती है, फॉर एग्जाम्पल इलीगल वे में शराब की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है तो उसको फिर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कंसिडर किया जाएगा, उसको फिर सजा ढंग से ही दी जाएगी, ठीक है। और एक वो इंडिविजुअल्स जो रिपीटेड क्राइम कर रहे हैं उनको एक अलग से ट्रीटमेंट दिया जाएगा, ठीक है। बाकी मान लो किसी ने शराब पी ली, गलती हो गई, पहली बार ही गलती हुई है, पहले कोई ऐसा कोई रिकॉर्ड है नहीं, क्रिमिनल रिकॉर्ड, तो फिर उस केस में उनको ट्रीटमेंट थोड़ा सा पोलाइट दिया जाएगा। तो ये प्रोविज़न किए जा रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। दूसरी जो फ्रंट पेज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये कि सुप्रीम कोर्ट के लिए कहा गया है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया कि जो नीट में जो रिजर्वेशन की प्रोविज़न है जिसमें ओबीसी कोटा इनकी बात की जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो कोटा अवेल कराया जाता है, तो उसको अपहेल्ड किया है। That means कि भाई ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए कारण क्या है, क्योंकि जो रिजर्वेशन की प्रोविजंस हैं वो कहीं ना कहीं सब्सटैंटिव इक्वालिटी इंश्योर करते हैं। तो इस न्यूज़ को हम थोड़ा डिटेल में समझें तो आपको एक एक चीज़ समझने समझ में आएगी। तो थर्सडे की बात है, सुप्रीम कोर्ट ने एक तो जो कंट्रोवर्सी आती है क्या कि मेरिट वर्सेस कोटा, कि भाई कोई इंडिविजुअल अच्छा स्कोर कर रहा है और दूसरी तरफ आप कुछ इंडिविजुअल्स के लिए आप स्पेशल प्रोविजन कर देते हो रिजर्वेशन के नाम पे और उनको कोटा दे देते हो। That means कि एक बंदा तो 100 में से 90 स्कोर कर रहा है, एक बंदा 100 में से 70 या मान लो 85 के लगभग स्कोर कर रहा है, तो 85 वाले को भी आप एडमिशन देते हो और 90 वाले का हो सकता ना हो, और 92 वाले का स्कोर है वो उसको सिलेक्शन मिल रहा है। तो 85 वाले के लिए ये बोला जाता है कि भाई इसको मेरिट वाइज देखा जाए तो ये तो कितने पीछे है, जबकि 90 वाला इससे आगे था, उसके बावजूद उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, और 85 वाले का जो कोटा के बेसिस पे सिलेक्शन हो रहा है, तो इसकी वजह से आपने मेरिट को कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया कोटा को अपहेल्ड करते हुए। तो ऐसे कुछ रिट पिटीशन कई बार लगती रहती हैं सुप्रीम कोर्ट में और अलग अलग जुडिशियल प्रोविजंस इसके आते रहते हैं। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि आप अगर देखो तो पहली चीज़ तो इस कॉन्फ्लिक्ट को आप थोड़ा अवॉइड करो, ये नैरो इंटरप्रिटेशन है अगर आप ओपन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में मेरिट और कोटा को दोनों को इक्वेट करोगे तो। कारण कि हमारे देश में जो इनइक्वालिटीज़ जो प्रिवेल कर रही हैं, जो पहले से चलती आ रही हैं, उन इनइक्वालिटीज़ को, सोशल स्ट्रक्चरल जो इनइक्वालिटीज़ हैं उनको अगर हमें करेक्ट करना है तो जो लोग पहले से बैकवर्ड हो उनको हमें अपलिफ्ट तो करना पड़ेगा। तो बोले इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ओबीसीज के लिए जो रिजर्वेशन है ऑल इंडिया कोटा नीट में, बोलो उसको कंटिन्यू करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे वो अंडर ग्रेजुएट एडमिशन की बात करो या पीजी की बात करो। देखो हमारे यहाँ पर इक्वालिटी को प्रमोट करने के लिए आर्टिकल 14, 15, 16, 17, 18 तक हमारे पास में अवेलेबल है, जिसमें आर्टिकल 15 क्या कहता है, the state shall not discriminate against anyone, है ना, on the basis of R R C S P, ठीक है ना, जिसमें आप रेस, रिलीजन, कास्ट और कास्ट और फिर बाद में प्लेस ऑफ बर्थ, इनसे आप बात करते हो, सेक्स एंड सेक्स के बेसिस पे। ये पांच पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 15 क्लॉज 1 ये कहता है। पर अगर रिजर्वेशन की बात करें तो हमारे यहाँ पर आर्टिकल 15 क्लॉज 4 और आर्टिकल 15 क्लॉज 5 अवेलेबल है जो कि रिजर्वेशन की बात करते हैं। तो इन आर्टिकल्स को अगर देखें तो यहाँ पर आप देखो क्लॉज आर्टिकल 15 क्लॉज 1 क्या कहता है, state shall not discriminate against any citizen on the ground of only. Only word का मतलब हो गया केवल इनके नाम पर, बाकी चीजों पर किया जा सकता है, ठीक है ना। ओनली इनके नाम पर, ओनली वर्ड का मतलब यहां पर क्या आ जाता है, लक्ष्मीकांत को जब भी पढ़ो ना, एक एक वर्ड का मतलब बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना। वहां पर ओनली, ठीक है, डिस्पाइट ऑफ, शैल, शैल अगर वर्ड आ गया ना तो मान लो एकदम बाउंडिंग है वो चीज़ तो, है ना। विल और शैल में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर शैल लगेगा, कहाँ पर विल लगेगा, बहुत डिफरेंस है। तो इस केस में race, religion, caste, sex, place of birth, इनके नाम पर स्टेट जो है या इनमें से किसी के भी नाम पर स्टेट जो है सिटीजन्स के बीच में भेदभाव नहीं करेगा। जबकि इसी आर्टिकल में क्लॉज 4 और इसी आर्टिकल का क्लॉज 5 जिसमें कि रिजर्वेशन के प्रोविजन कर रखे हैं, क्लॉज 4 तो एस सी एस टी की रिजर्वेशन, क्लॉज 5 में जो रिजर्वेशन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उनमें करने की बात की जा रही है। तो बोले इन दोनों में जो भी रिजर्वेशन दिए गए हैं ना, उसमें हमारी सोसाइटी का जो स्ट्रक्चर है उसको ध्यान में रखते हुए दिया हुआ है, क्योंकि अगर हम हमारी सोसाइटी को स्टडी नहीं करेंगे, उसकी बेसिक रूट्स को नहीं समझेंगे कि जिसमें डिस्क्रिमिनेशन पहले से था, जिसमें कि जो बैकवर्ड थे उनको अपलिफ्ट करने के लिए यहाँ पर फैसिलिटेट करने की ज़रूरत है, तो ऐसे में कोटा जो है प्रोविज़न उसको ख़त्म करना ठीक बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने अभी जो अपना Opinion दिया है इसमें एक केस का भी नाम है, उस केस का नाम मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर है, एक सेकेंड रुकिए आप। हाँ, ये आपके सामने यहाँ पर B K Pavithra versus Union of India, उसमें भी दो जजेस की बेंच थी जिसमें एक जज तो यही थे चंद्रचूड़, जस्टिस चंद्रचूड़, उन्होंने यही बात कही थी कि हम कैसे एक न्यूट्रल सिस्टम तैयार कर सकते हैं जब हमारी सोसाइटी में ऑलरेडी इनइक्वालिटीज़ हैं। बोले समाज में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके पास में पढ़ने के लिए किताबें नहीं है, एजुकेशन सिस्टम को एक्सेस करने के फैसिलिटीज़ नहीं है, जबकि दूसरी तरफ हमारे ही समाज में ऐसे बहुत सारे लोग हैं या कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास में पूरी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, कोचिंग ले सकते हैं, अच्छी खासी फ़ीस पे कर सकते हैं। तो बोलो उनको और जिनके पास में एक्सेसिबिलिटी नहीं है उनको आप कैसे इक्वल ट्रीट कर सकते हो, ये चीज़ बताई गई है इस पूरे स्टेटमेंट में। इसके आगे देखें, इसके आगे एक न्यूज़ है यहाँ पर, इसरो ने टेस्ट किया है लिक्विड इंजन को गगनयान के लिए। तो अब आपके लिए टास्क क्या है, इसमें तो देखो इतना कोई इंपॉर्टेंट दिया नहीं है। ये जो लिक्विड इंजन है जिसका नाम है विकास इंजन, ठीक है ना, विकास इंजन लिक्विड फ्यूल पे ऑपरेट करने वाला। अब गगनयान मिशन और इस गगनयान मिशन को लॉन्च करने के लिए G S L V Mark third इसका यूज़ किया जाएगा, ये व्हीकल होगा, लॉन्चिंग व्हीकल। तो ये गगनयान मिशन और G S L V Mark third, इन दोनों के बारे में UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ ही लेना। G S L V Mark three के ऊपर UPSC सीधा क्वेश्चन पूछ ले प्रीलिम्स में, कोई बड़ी बात नहीं होगी, ठीक है ना। तो ये आपके लिए टास्क है, बाकी तो इतनी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है इस पूरे न्यूज़ में। मेन जो चीज़ थी वो ये आपको पढ़ना है। आगे चलते हैं। फिर एक यहाँ पर न्यूज़ है, इंडियन प्राइम मिनिस्टर और मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने मिलकर के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनको इनॉग्रेट किया मॉरिशस में, ठीक है। वर्चुअल मीटिंग थी ये। और मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका नाम यहाँ पर आप देख सकते हो, परविंद कुमार जगन्नाथ। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, देख सकते हो आप। एक बार जूम करता हूँ मैं इसको, क्योंकि इस आर्टिकल में, इस न्यूज़ में इतनी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं वैसे जिसको हमें याद करना हो, पर फिर भी एक बार नज़र डालना चाहो तो एक सिविल सर्विस कॉलेज लॉन्च की गई है वहाँ पे, एक आठ मेगावाट का solar power, solar photovoltaic farm project है वो लॉन्च किया गया है। दोनों कंट्रीज़ के बीच में टाइज़ बहुत अच्छे हैं, हमारी हिस्ट्री, एंसेस्ट्री, कल्चर, लैंग्वेज इनके बीच में, और जो इंडियन ओशन वाले रीजन में लोकेशन है मॉरिशस की, मेडागास्कर के पास में ही है। ये मैप आप खुद से देख लोगे, है ना, ज़रूर से देख लेना। ईस्ट एश-, ईस्ट अफ्रीका का जो मैप शेयर किया हुआ है, जहाँ तक मुझे ध्यान है टेलीग्राम चैनल पे, तो उसमें आपको पता पड़ जाएगा कि हाँ मॉरिशस कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। ये था, और बाकी एक बार खुद से नज़र डाल सको तो देख लो। आगे चलता है। इसके आगे पेज नंबर एट पे अगर देखें तो जो मैरिटल रेप वाला जो हमने कल मुद्दा Discuss किया था ना Explained page पे, अगर नहीं देखा हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूँ। पहला ही आर्टिकल हमारा Explained page पे कल का यही था मैरिटल रेप से रिलेटेड। तो इसमें जो एमिकस क्यूरी, कल एक बंदे ने कमेंट करके क्लियर कर दिया कि सर एमिकस क्यूरी का मतलब फ्रेंड ऑफ कोर्ट। हाँ बिल-, बिल्कुल, जो ये जस्टिस मतलब एक तरीके से ये लॉज में एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है ना। तो बेसिकली एमिकस क्यूरी, जो दिल्ली हाई कोर्ट के एमिकस क्यूरी हैं, उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि वाकई में मैरिटल लॉ को हमें, जो मैरिटल रेप है इसको एक्सेप्शन या एग्जम्पशन नहीं मिलनी चाहिए। जो पनिशमेंट मिलनी चाहिए रेप के अंडर में आईपीसी सेक्शन 375 के अंडर, वो बोला कंटिन्यू होनी चाहिए। और अभी तक तो देखो उससे संबंधित जो मुद्दा है उसको हमने पूरा डिटेल में देख लिया, तो आप वो देख लेना एक बार, ठीक है। और देख लिया हो तो आपको याद आ गया होगा क्या बात की थी। हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको हम देखते हैं कि जो इंडिया गेट पे अमर जवान ज्योति है, ये देखो ये फ्लेम्स हैं, यहाँ से शिफ्ट करके अब इनको मर्ज कर दिया जाएगा जो नेशनल वॉर मेमोरियल फ्लेम्स हैं उनके साथ में यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये जानते हैं मुद्दा पूरा।
ये जो इंडिया गेट पे बनी हुई है अमर जवान ज्योति इंडिया गेट पे है ना, तो अभी इनको अभी तक बिना बुझे, अनएक्सटिंग्विश्ड दैट मीन्स बिना बुझे 50 साल से लगातार चल रही है ये। अब इनको नेशनल वॉर मेमोरियल वाली वहाँ पर जो फ्लेम्स हैं उनके साथ में मर्ज कर दिया जाएगा। ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ से 400 मीटर की डिस्टेंस पे ही है। इसके आगे अगर देखें, ये जो अमर जवान ज्योति फ्लेम है ना, ये कब शुरू की गई थी, इसमें आप देखोगे तो एक तो कैनेटॉप है, छतरी बनाई हुई है मार्बल की, उसके ऊपर एक राइफल है, राइफल के ऊपर सोल्जर का हेलमेट है जो आप देखते हो, अभी दिखा दूँ दिखा दूंगा मैं। बाकी ये जो अमर जवान ज्योति है ये स्टैब्लिश कब किया गया था, ये 1971 वॉर जो हुआ था ना इंडिया पाकिस्तान का, जिसमें बांग्लादेश को लिबरेट करवाया था हमने, तो उसमें जिन सोल्जर्स ने शहादत दी थी ना उनको ट्रिब्यूट देने के लिए ये बनाया गया था, ठीक है। और इनॉग्रेट हुआ था रिपब्लिक डे ऑफ 1972, और करने वाले कौन थे उस टाइम पे, प्राइम मिनिस्टर थे इंदिरा गांधी जी, ठीक है। एलपीजी से ऑपरेट होता है, पहले तो सिलेंडर्स थे, अब पाइपलाइन से कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। ये देखो लोकेशन इधर, ये तो है इंडिया गेट वाला लोकेशन, अमर जवान ज्योति वाला, और ये वाला हो गया वॉर मेमोरियल जो अभी रिसेंटली इनॉग्रेट हुआ है। वॉर मेमोरियल की बात करें तो फरवरी 2019 में इनॉग्रेट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, जिसमें 26,000 इंडियन सोल्जर्स की नाम लिखे हुए हैं, और वहीं पर अब ये फ्लेम जो है शिफ्ट कर दी जाएगी, मतलब पहले से चल रही है, अब ये अमर जवान ज्योति वाली और दोनों को मर्ज कर दिया जाएगा। तो ये है कुछ मुद्दा। इकोनॉमी पेज पे आज इतनी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं, तो एक बार आप खुद से नज़र डालना चाहो तो देख लेना, कोई डिटेल में डिस्कस करने लायक कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो thank you very much for watching this video.